Hello students, YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको ऋग्वैदिक काल के सामाजिक जीवन के बारे में पढ़ाएँगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, ऋग्वैदिक काल की जो आर्थिक व्यवस्था है, धार्मिक व्यवस्था है, इन सब के बारे में हमने पहले पढ़ा है। तो पहले वाले वीडियोज़ को आप देखिएगा और ऋग्वेद के, ऋग्वैदिक काल के बारे में जानिएगा। आप लोगों से हमारी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel india old days को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए वीडियोस देखने को मिलें। तो देखिएगा, आज के वीडियो में हम ऋग्वैदिक काल की सामाजिक दशा के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, ऋग्वैदिक काल है, इसमें जो परिवार की छोटी इकाई है, सबसे जो छोटी इकाई है वह है परिवार या कुल थी, और जो परिवार है वह पितृसत्तात्मक परिवार था और परिवार का मुखिया वह कुलप कहलाता था, ठीक है ना। अब देखिएगा, ऋग्वैदिक समाज की सबसे छोटी इकाई परिवार या कुल होती थी। तो कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम में कि ऋग्वैदिक समाज की सबसे छोटी इकाई क्या थी या उसको क्या कहा जाता था, वह था कुल या परिवार। या फिर ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि कुल क्या था, ऋग्वैदिक कालीन समाज की सबसे छोटी इकाई, ठीक है। ऋग्वेद में कुल शब्द का उल्लेख नहीं मिलता है। परिवार के लिए गृह शब्द प्रयुक्त हुआ है। कई परिवार मिलकर ग्राम या गोत्र और कई ग्राम मिलकर विश का निर्माण करते थे। तो कई परिवार मिलकर ग्राम बनाते थे और कई ग्राम मिलकर विश बनाते थे और कई विश मिलकर जन का निर्माण करते थे। ऋग्वेद में जन शब्द लगभग 275 तथा विश शब्द 170 बार प्रयुक्त हुआ है, ठीक है ना। तो सबसे पहले क्या था? कुल, ओके, और कुल परिवार ही था। अब कई कुल या फिर परिवार मिलकर क्या बनाते थे? ग्राम या गांव बनाते थे। कई गांव मिलकर विश बनाते थे और कई विश मिलकर जन का निर्माण करते थे, ठीक है ना। ऋग्वैदिक समाज पितृसत्तात्मक समाज था। पिता ही परिवार का मुखिया होता था। ऋग्वेद के कुछ उल्लेखों से पिता के असीमित अधिकारों की पुष्टि होती है। ऋजाश्व के उल्लेख से पता चलता है कि उसके पिता ने एक मादा भेड़ के लिए सौ भेड़ों का वध कर देने के कारण उसे अंधा बना दिया था।
वरुण सूक्त के सुनह शब्द शेष के आख्यान से ज्ञात होता है कि पिता अपनी संतान को बेच सकता था, किंतु उदाहरणों से यह तात्पर्य कदापि नहीं निकाला जाना चाहिए कि पिता पुत्र के संबंध कटुतापूर्ण थे, ठीक है ना। इसे अपवाद स्वरूप ही समझा जाना चाहिए। पुत्र प्राप्ति हेतु देवताओं से कामना की जाती थी और परिवार संयुक्त होता था, ठीक है ना। अब देखिएगा वर्ण व्यवस्था कैसी थी ऋग्वैदिक काल में। तो ऋग्वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था के चिन्ह दिखाई पड़ते हैं। आर्यों को गौर वर्ण कहा जाता था। वर्ण व्यवस्था का आधार कर्म हो गया था, ठीक है ना, काम, जो जैसा काम करेगा उसका वर्ण भी वही होगा। ऋग्वेद में एक छात्र लिखता है कि मैं कवि हूँ, मेरे पिता चिकित्सक हैं और मेरी माता आटा पीसती है। अर्थात एक राजा कर्म से पुरोहित हो सकता था और पुरोहित राजा महर्षि विश्वामित्र क्षत्रिय होते हुए भी कर्म से ब्राह्मण थे। ऋग्वेद के दशम मंडल का एकमात्र पुरुष सूक्त ही चतुर्वर्णों का उल्लेख करता है। तो जो चतुर्वर्ण है ना, उनका उल्लेख कहाँ पे हमें प्राप्त होता है? दसम मंडल, जो ऋग्वेद का दसवां मंडल है उसके पुरुष सूक्त में। इसमें कहा गया है कि ब्राह्मण परम पुरुष के मुख से, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, चार जो वर्ण थे ना, उनका उल्लेख ऋग्वेद के दसम मंडल के पुरुष सूक्त में हुआ है। और इसमें क्या कहा गया है कि जो ब्राह्मण है वह परम पुरुष के मुख से, क्षत्रिय उसकी भुजाओं से, वैश्य उसकी जांघों से एवं शूद्र उसके पैरों से उत्पन्न हुआ हुआ है। ऋग्वेद के शेष भाग में कहीं भी वैश्य और शूद्र का वर्णन नहीं है, ठीक है ना। तो ऋग्वेद का जो दसम मंडल है उसका जो पुरुष सूक्त है उसमें चारों वर्णों का उल्लेख है, लेकिन ऋग्वेद के और कहीं पर भी वैश्य एवं शूद्र का वर्णन हमें नहीं मिलता। ऋग्वेद में अनार्यों अर्थात आर्यों के भारत में अभ्युदय से पहले भारत में निवास करने वाले लोग, ठीक है ना, अनार्य जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे ना, उनको कहा गया है अनार्य। ऋग्वेद में अनार्यों को अव्रत, व्रतों का पालन न करने वाला, मृदुवाच, अस्पष्ट वाणी बोलने वाले एवं अन्नास, चपटी नाक वाले कहा गया है। ऐतरेय ब्राह्मण में पंच जनों में देव, मनुष्य, गंधर्व, अप्सरा, सर्प एवं पितरों की गणना की गई है। तो ऐतरेय ब्राह्मण है उसमें पंचजन कौन कौन थे? देव, मनुष्य, गंधर्व, अप्सरा, सर्प एवं पितर। निरुक्त पंचजनों में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र एवं निषाद की गणना की गई है। अब देखिएगा ऋग्वैदिक काल में स्त्रियों की दशा कैसी थी, स्त्रियों की स्थिति कैसी थी। शतपथ ब्राह्मण में पत्नी को पति की अर्धांगिनी बताया गया है। ऋग्वेद में जायदस्तम अर्थात पत्नी ही गृह है कहकर उसके महत्व को स्वीकारा गया है। स्त्रियों को जनसभा विदत में अपनी बात कहने की छूट थी। ऋग्वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति सम्माननीय थी। वे अपने पति के साथ यज्ञ कार्यों में सम्मिलित होती एवं दान दिया करती थी। पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं था। स्त्रियाँ भी शिक्षा ग्रहण किया करती थी। ऋग्वेद में लोपामुद्रा, घोषा, सिक्ता, अपाला एवं विश्वास जैसी विदुषी स्त्रियों का जिक्र मिलता है। इन विदुषी कन्याओं को ऋषि उपाधि से विभूषित किया गया है। इस समय लड़कियों का भी उपनयन संस्कार किया जाता था। शिक्षा गुरुकुल पद्धति पर निर्भर थी, जहां सामान्यतः मौखिक शिक्षा का प्रचलन था। पिता की अकेली संतान होने अथवा विवाह न करने की स्थिति में पिता के घर में रहने पर कन्या पिता की संपत्ति में हिस्सेदार होती थी। अगला पॉइंट है बाल एवं बहु विवाह प्रथा भी के बारे में भी हम जानेंगे। तो देखिएगा, सामान्यतः बाल विवाह एवं बहु विवाह का प्रचलन नहीं था। विवाह की आयु लगभग 16-17 वर्ष होती थी। विधवा विवाह, अंतर्जातीय एवं पुनर्विवाह की संभावना का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। साधारणतया समाज में एक पत्नी प्रथा का ही प्रचलन था, पर संपन्न लोग एक से अधिक विवाह भी करते थे। दहेज प्रथा का प्रचलन था। कन्या की विदाई के समय उपहार एवं द्रव्य दिए जाते थे, जिसे वस्तु कहते थे। वस्तु किसे कहा जाता था? कन्या की विदाई के समय उपहार और कई चीजें दी जाती थी, उनको वस्तु कहा जाता था। सती प्रथा एवं पर्दा प्रथा का विवरण नहीं मिलता। समाज में नियोग प्रथा, तो मैंने पहले भी आपको बताया नियोग प्रथा क्या थी, है ना। तो नियोग प्रथा जिसके अंतर्गत पुत्र विहीन विधवा पुत्र प्राप्ति हेतु अपने देव, अपने देवर से यौन संबंध स्थापित कर सकती थी एवं बहुपतित्व प्रथा का प्रचलन भी था। ठीक है ना, एक जो पत्नी है वह बहु से पति भी रख सकती है। उदाहरण हेतु मरुतों ने रोदसी को मिलकर भोगा सूर्या अपने दो भाई अश्विन के साथ रहती थी।
जीवन भर अविवाहित रहने वाली लड़कियों को अमाजू कहा जाता था। समाज में स्त्रियों की दशा अच्छी होते हुए भी दो दृष्टियों से ऋग्वैदिक समाज उन्हें अयोग्य समझता था। वो क्या क्या दो दृष्टियाँ थी? उन्हें राजनीति में भाग लेने का अधिकार नहीं था, उन्हें संपत्ति संबंधी अधिकार प्राप्त नहीं थे। ठीक है ना? अब देखिएगा ऋग्वैदिक आर्यों का जो मुख्य भोजन है वो क्या था? ऋग्वैदिक कालीन लोगों का मुख्य भोजन पदार्थ चावल और जौ था। इसके अतिरिक्त फल, दूध, दही, घी एवं मांस भोज्य पदार्थ थे। अन्न में यव, धान्य, उड़द एवं मूंग का प्रयोग वो लोग करते थे। पेय पदार्थ में सोमरस का पान करते थे। ऋग्वेद के नव्य मंडल में सोम की स्तुति में कई सूक्त मिलते हैं। एक स्थान पर कण्व ऋषि दावा करते हैं कि सोम रस पीने के बाद उन्होंने अमरत्व प्राप्त कर लिया और देवताओं को जान लिया। मांस में भेड़, बकरी एवं बैल का मांस खाते थे। गाय को अघन्य अर्थात न मानने योग्य माना जाता था। फिर भी कहीं कहीं पर वध के प्रमाण भी हमें मिलते हैं। आर्य लोग नमक एवं मछली का प्रयोग नहीं करते थे। शतपथ ब्राह्मण में अतिथि के सम्मान में विशाल वृषभ अथवा बकरी के मारे जाने का विधान मिलता है। अब देखिएगा ऋग्वैदिक काल के जो आर्य हैं उनके वस्त्र कैसे थे। ऋग्वैदिक काल के लोग क्षेम, असली का सूत, जो सूत होता था उसको क्षेम कहा जाता था। तो क्षेम, ऊन और मृग के चमड़े से निर्मित वस्त्र धारण करते थे। आर्य मुख्यतः तीन प्रकार के वस्त्र धारण करते थे। कौन कौन से थे तीन प्रकार के वस्त्र? वासस, अधिवास एवं उष्णीय। ठीक है ना? तो वासस कौन सा वस्त्र था? शरीर पर धारण किया जाने वाला मुख्य वस्त्र। अधिवास एवं उष्णीय, उष्णीय पगड़ी को कहा जाता था। ऋग्वेद में सामूल्य ऊनी कपड़े को एवं पेसस कढ़े हुए कपड़े को कहा गया है। तो सामूल्य कौन से कपड़े को? ऊनी कपड़े को और पेसस और पेसस कढ़े हुए कपड़े को कहा गया है। ऋग्वैदिक काल में मुख्य आभूषण में निष्क, कुरीर एवं कर्ण शोभन का उल्लेख मिलता है। आभूषण स्त्री और पुरुष दोनों ही धारण करते थे। अब देखिएगा मनोरंजन के साधन। तो ऋग्वैदिक आर्यों के मनोरंजन के साधनों में जो मुख्य साधन है वह संगीत था। इसके साथ ही साथ रथ दौड़, घुड़दौड़, द्यूत क्रीड़ा और आखेट को महत्व दिया जाता था। संभवतः जुए का भी प्रचलन था। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने ऋग्वैदिक कालीन जो आर्य हैं उनके सामाजिक जीवन के बारे में पढ़ा है और आगे के वीडियोज़ में भी हम ऋग्वैदिक काल के बारे में और जानकारी प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।